ऑडियो फाइव, पुस्तक भक्ति पथ की जीवन ज्योति, लेखक वेद मूर्ति तपोनिष्ठ पंडित श्री राम शर्मा आचार्य। जो चैतन्य सत्ता इस स्थूल संसार का धारण पोषण कर रही है, जो आत्म रूप में सब में व्याप्त है, वह प्रेम ही है। व्यष्टि और समष्टि में आत्मा का वह प्रेम प्रकाश ही ईश्वर की मंगलमयी रचना का संदेश दे रहा है। जब मनुष्य आत्मा के उस प्रेम प्रकाश का अवलंबन लेता है, तभी वह संसार को आनंद और सुखों का घर मानने लगता है और तभी उसे सच्चा सुख मिलता है। प्रेम ही आत्मा का प्रकाश है। जो इस प्रकाश में जीवन पथ पर अग्रसर होता है, उसे संसार शूल नहीं, फूल नज़र आता है। दुखों का घर नहीं, वरन स्वर्ग मालूम होता है। प्रेम ही एक प्रकाश है जिसका अवलंबन लेकर मनुष्य इस संघर्षमय संसार में जीवन यात्रा को सफल कर सकता है। प्रेम ही जीवन की सर्वोच्च प्रेरणा है। अन्य प्रेरणाएँ अंधकार की जनक हैं। प्रेम प्रेरित कर्मों से संसार की रचना होती है। अन्य तो उसके विनाश और बुराई बढ़ने का कारण बनते हैं। जीवन को समृद्ध बनाने, परम ध्येय की मंजिल तक ले जाने का एक ही रास्ता, एक ही नियम है, वह है प्रेम। आत्मा का प्रकाश प्रेम है। वह प्रभु का विधान मंगलमय सृष्टि के लिए है। जो इसे जीवन में प्रधानता देता है, उसके लिए संसार ही स्वर्ग है, प्रभु का मंदिर है, जीवन क्रीड़ा सुंदर उद्यान है। प्रेम का लक्ष्य प्रेम स्वरूप की प्राप्ति के लिए है। किंतु हम तो जो कुछ कर रहे हैं, सब अपने लिए, अपने अहम की तुष्टि के लिए, स्वार्थ के लिए। जिस काम में हमारा स्वार्थ सधता हो, वही काम तो हमें अच्छा लगता है। अपनी भूख, शांति, रक्षा, साज सामान को इकट्ठा करने के लिए ही तो हमारी सारी कार्य प्रणाली चल रही है। किंतु यह सब तो सौदेबाजी लेन देन का कार्य है, जिसका उद्देश्य कुछ पुरस्कार प्राप्ति ही है। यह तो दुनिया का साधारण नियम है। प्रेम का नियम इससे बिल्कुल भिन्न है। प्रेम सौदा नहीं है। प्रेम कुछ पाने की इच्छा से नहीं किया जाता, बल्कि देने की भावना से किया जाता है। प्रेम पुरस्कार नहीं लेता, बदला नहीं चाहता। प्रेम दान का नियम है जो निरंतर देता रहता है। यदि लेता है तो केवल प्रेम ही। प्रेम की पूर्ति प्रेम से होती है। स्वतः स्वतः कृतार्थ होने के लिए प्रेम किया जाता है। प्रेम प्रेम के लिए कीजिए, किसी स्वार्थ लेने की भावना से नहीं। कुछ भी आपके पास है, उन्मुक्त भाव से लुटाते रहिए प्रेम के लिए।
प्रेम किन्हीं सीमा, मर्यादा, समय, रूप, रंग, जाति, वर्ण आदि के नियमों में बंधा नहीं रहता। वह हर समय एकरस, अचल सबके लिए होता है। यह प्रेम साधना का दूसरा नियम है। हम किसी से सुबह प्रेम करें और शाम को ना करें, यह धोखा है। मंदिर में आँसू बहाने वाला प्रेम यदि दुखी क्लांत भाइयों को देखकर द्रवित न हो तो वह प्रेम नहीं, ढोंग है। दूसरों का खून करने वाला व्यक्ति यदि अपने घर के सदस्यों से प्रेम करे तो वह प्रेम नहीं, स्वार्थ है, भोग है। दूसरों के बच्चों से कटु व्यवहार करने वाले माँ बाप अपने बच्चों से प्रेम नहीं कर सकते। दूसरों के साथ धोखेबाजी, चालाकी, कूटनीति, छल कपट बरतने वाले व्यक्ति किन्हीं से प्रेम करें, यह कठिन है। सच्चा प्रेम वह है जो घर बाहर, मंदिर, मस्जिद, समस्त जाति वर्ण में एक रस, एक समान व्याप्त होकर हमारी नस नस में समा जाए और जीवन का अंग बन जाए। वही प्रेमी कहलाने का अधिकारी है। यदि इस कसौटी पर उतरने वाले प्रेम पूजकों की संख्या बढ़ जाए तो यह धरती ही स्वर्ग बन जाए। प्रेम आत्मा का सहज प्रकाश है जो प्रत्येक जीवन में स्थित है। उसे प्राप्त करने के लिए धन, दौलत कुछ भी खर्च नहीं करना पड़ता। प्रेम का अथाह समुद्र हमारे चारों ओर बाहर भीतर उमड़ रहा है। केवल आवश्यकता इस बात की है कि हम अपनी हृदय नगरी में जो मल, विक्षेप, अहंकार, स्वार्थ, पद प्रतिष्ठा आदि भरे पड़े हैं, उन्हें निकालकर इस प्रेम समुद्र का मधुर अमृत भर ले। यह एक सहज और स्वाभाविक क्रिया है, किंतु खेद है मनुष्य की अमीरी, उसकी पद प्रतिष्ठा, अहंकार इस सहज को सफल नहीं होने देते। यदि हमें प्रभु के प्रकाश को प्राप्त करना है तो इन बनावटी चालों का त्याग करना होगा। पीड़ित मानवता में, दीन दुखी भाइयों में, अन्य जीव पशु पक्षियों के बीच हृदय खोलकर आना होगा। उन्हीं की पंक्ति में खड़ा होना होगा। यहाँ कोई निर्बल, सबल, गरीब, अमीर, ऊंच नीच नहीं है। प्रभु के सब समान पुत्र हैं। हमें हृदय खोलकर सारे भौतिक आवरणों को दूर उतार कर प्राणी मात्र से प्रेम करना है। सबके साथ सहानुभूति सहयोग करके अपना कर्तव्य निभाना है। प्रेम सारे भौतिक आकर्षणों से ऊपर रहता है। इनका त्याग किए बिना सच्ची प्रेम साधना संभव नहीं हो सकती। महात्मा गांधी एक कोढ़ी की स्वयं पट्टी आदि करते थे, अपने हाथों से घाव धोते थे, जबकि अन्य लोग दूर भागने का प्रयत्न करते थे।
ईसा मसीह, चैतन्य महाप्रभु, राम, कृष्ण आदि महापुरुषों के जीवन आज भी उनकी प्रेम साधना के ज्वलंत उदाहरण हैं। उनके हृदयों से प्रेम की भागीरथी निरंतर बहती रही, जिसमें प्राणी मात्र ने अपने आप को कृतार्थ किया। वहाँ कोई भेदभाव नहीं था। इस तरह जिसके हृदय में प्रेम का अखंड दीप जलकर रहे, वस्तुतः वही सच्चा प्रेम है। महर्षि रमण मनुष्यों से ही नहीं, प्राणी मात्र से प्रेम करते थे। सांप, बिच्छू, पशु, बंदर, सिंह आदि उनके पास परिवार के सदस्यों की तरह आया करते थे और महर्षि उन्हें बड़े प्यार से खिलाया पिलाया करते थे। प्रेम सर्वत्र व्याप्त है, किंतु मनुष्य ने भेदभाव, स्वार्थ, अहंकार, राग, द्वेष का जो रंगीन चश्मा चढ़ा रखा है, इसी के कारण उसके दर्शन नहीं हो पाते और इसीलिए वह रात दिन दुखी, व्याकुल नज़र आता है। प्रेम के लिए अपने आप को उत्सर्ग करने वाला जीवन ही वस्तुतः जीवन कहलाने का अधिकारी है। जीवन में सभी कुछ बदलता रहता है। अवस्था, विचार, परिस्थितियाँ, मनुष्यों का विश्वास, यहाँ तक कि यह देह भी बदलती है। इस परिवर्तन प्रधान संसार में यदि अजर अमर रहता है तो वह है प्रेम। प्रेम का मूल्य बलिदान से चुकाया जाता है। महात्मा गांधी ने देश से, मानवता से प्रेम किया था और अंत में इसी के लिए अपने आप को बलिदान किया। देश प्रेम के मतवाले राणा प्रताप अरावली की पथरीली घाटियों में भूखे प्यासे फिरते रहे। धर्म से प्रेम करने वाले तेग बहादुर गुरु गोविंद सिंह के बच्चों ने मुगलों के हाथों सहर्ष अपना बलिदान स्वीकार किया था। आज़ादी और देश के अनेक मतवालों ने शूली, फांसी, गोली, तोपों को सहर्ष स्वीकार किया था। ऐसे प्रेम पथिकों की भारत में साथ ही विदेशों में भी कमी नहीं रही, जिन्होंने अपने विश्वास, ध्येय, उद्देश्य, लक्ष्य आदि के लिए प्रेम किया, अपने को जीवित ही तिल तिल मिटाया और इसी के लिए सहर्ष बलिदेवी पर चढ़े। अपने आराध्य के प्रेम में मतवाली मीरा गाती थी, एरी मैं तो प्रेम दीवानी, मेरा दर्द न जाने कोई। सूली ऊपर सेज पिया की, किस विधि मिलना होय।
प्रेम के मार्ग में बेशक कांटे बिछे हुए हैं, किंतु जब प्रेमी उन कांटों को अपने प्रेम स्वरूप के लिए फूल मानकर उन्हें आगे बढ़ता, उन्हें अपने प्रेमी के लिए दिल से लगाता है, तभी मीरा का जहर अमृत बन जाता है। गांधी जी को लगी गोली उनके अमर जीवन का कारण बन गई। भटकते हुए प्रताप मेवाड़ के मुकुट बन गए। कृष्ण प्रेम के मतवाले अंधे सूरदास, राम प्रेम के मतवाले तुलसीदास आज घर घर मानव हृदय में मूर्त रूप में विराजमान है। जब प्रेम कांटों पर चलकर भी मतवाला दृढ़ स्थिर बना रहता है, तभी उसका वास्तविक स्वरूप निखरता है। जो इन विपन्नताओं में परीक्षा काल में भी प्रेम पथ पर अंतिम सिद्धि तक पहुँच जाता है। असफलताओं में जो स्थिर रहे, वही जीवित है। सत्य की उक्त कसौटियों पर अपनी प्रेम साधना के पथ पर आगे बढ़िए। तुच्छ स्वार्थों, आकर्षणों लेन देन के लिए प्रेम शब्द का दुरुपयोग और उसको कलंकित मत कीजिए। उन्मुक्त भाव से प्रेम कीजिए। समस्त मानव जाति से, प्राणी मात्र से, समस्त वसुधा से। प्रेम में गरीब, अमीर, ऊँचा नीचा, मेरा तेरा, भाषावाद, प्रांतीयता, जाति पाति आदि का कोई स्थान नहीं है। इन संकीर्ण बंधनों को तोड़कर जब आप प्रेम पथ पर अग्रसर होंगे, तभी उस विश्व प्रेम स्वरूप का पुण्य साक्षात्कार संभव हो सकेगा। ज्योतिर्मयी आत्मा के पुण्य प्रकाश में प्रेम का अवलंबन कीजिए और जीवन लक्ष्य की ओर अग्रसर होइए। यह संसार नश्वर है महात्मन, मुझे तो इसमें कुछ भी सार नहीं दिखाई देता। अब तो बस ईश्वर को पाने की इच्छा है। आप मुझे दीक्षा देकर ईश्वर प्राप्ति का मार्ग दिखाएँ। यह कहते हुए एक नव युवक ने आचार्य रामानुज को प्रणाम किया और उनके समीप ही एक ओर बैठ गया। आचार्य रामानुज ने सीधा सा प्रश्न किया, तुमने किसी को प्रेम किया है? युवक ने उत्तर दिया, मेरा तो किसी से भी प्रेम नहीं है। मेरा तो संसार से कोई राग ही नहीं है। किससे प्रेम करूँ? मैं तो भगवान को पाना चाहता हूँ। लेकिन तात आचार्य रामानुज बड़ी मीठी वाणी में बोले, भगवान को पाने की तो एक ही कसौटी है प्रेम। जिसके हृदय में प्रेम नहीं, वह ईश्वर को प्राप्त नहीं कर सकता। प्रेम यदि सांसारिक है तो उसे शुद्ध किया जा सकता है, पर जिसने प्रेम की कसक अनुभव नहीं की, वह भला परमात्मा को कैसे प्राप्त कर सकता है? सो मैं विवश हूँ, तुम्हें दीक्षा कैसे दे सकता हूँ?
आचार्य रामानुज जैसे महान आध्यात्मवादी के मुख से प्रेम को परमेश्वर के समकक्ष ले जाना कोई आश्चर्य नहीं है। वस्तुतः संसार में यदि कुछ अपार्थिव है तो प्रेम ही है। यदि प्रेम काम में परिणत नहीं किया जाता तो मनुष्य धरती पर रहते हुए भी अलौकिक सुख और ईश्वरत्व की अनुभूति कर सकता है, क्योंकि शुद्ध प्रेम ही तो परमेश्वर है। मैं तो प्रेम दीवानी कहकर मीरा नाचती थी। वहाँ कोई शरीरधारी तो होता नहीं था, पर उस प्रेम की प्राण सत्ता में ही उसे परमेश्वर की झांकी मिलती थी। मीरा की सखियाँ पूछती, मीरा, तू बावरी हुई है, अपना सब कुछ छोड़कर भटक रही है। ऐसा निष्ठुर है तेरा भगवान कि वह तो कभी तेरे पास भी नहीं आता। सखी के इतना कहने पर मीरा नाराज़ होकर कहती, सखीरी, मेरे संग संग नाचे गोपाल। सखियाँ नहीं जानती थी, पर मीरा जानती थी कि उस दिव्य प्रेम की डोर से ही वह उस अविनाशी सत्ता को बांधे हुए है। भगवान उसके प्रेम में ही ओत प्रोत उसके पास चक्कर काटता था। मीरा जैसे ही नाचती थी, वह वैसे ही नाचता था। संसार में प्रेम ही सच्चा अध्यात्म है। प्रेम ही अविनाशी है और प्रेम ही परमार्थ है। धन की आवश्यकता सांसारिक होती है तो भी स्त्री, पुरुष, मित्र भी स्वार्थ, सहयोग और सेवा प्राप्त की अनेक कामनाओं से प्रेरित होकर बनाए जाते हैं। पर प्रेम में तो इन सब प्रतिबंधों की अवहेलना है। संसार में एक ही तत्व है प्रेम। पुष्टि और विकास के लिए मनुष्य देना सीखता है और कितना भी दे डालकर देते रहने की कामना करता रहता है। अपने लिए न चाहकर किसी और के लिए निरंतर देते रहने में कितना सुख है, यह तो वही जानता है जो एक प्रेम की परितृप्ति के लिए स्वयं भिखारी और अनाथ तक हो जाने के लिए तैयार रहता है। भगवान को भी ऐसे ही पाया जाता है। सही बात तो यह है कि परमात्मा को प्राप्त करने की आकांक्षा प्रेम सरोवर में सराबोर हो जाने की आकांक्षा का पर्याय भर है। प्रेम प्रकृति को जीतने का वैज्ञानिक विधान है। महात्मा गांधी कहा करते थे, जिस प्रकार एक वैज्ञानिक प्राकृतिक नियमों का विभिन्न प्रकार से उपयोग करके अनेक चमत्कार कर देता है, उसी प्रकार व्यक्ति प्रेम के सिद्धांत की भी वैज्ञानिक विधि से प्रयोग की प्रणाली जान ले तो वह वैज्ञानिक से भी अधिक चमत्कार पैदा कर सकता है।
मेरी अपनी अहिंसा की शक्ति प्राकृतिक शक्तियों से कहीं बढ़ चढ़कर सूक्ष्म और कोमल है। वह प्रेम की भावना ही का तो विकास है। मैं इस सिद्धांत की गहराई में जितना अधिक प्रवेश करता चला जाता हूँ, मुझे लगता है कि मेरे अंदर उतनी शक्ति बढ़ती चली जाती है। मैं जीवन और सारे संसार की योजनाओं में उतना ही आह्लाद अनुभव करता हूँ। प्रेम के सिद्धांत ने मुझे प्राकृतिक रहस्यों को समझने की जो शक्ति दी है, उससे मुझे अकथ और अवर्णनीय शांति मिलती है। यह एक नया उदाहरण नहीं है। प्रेम के लिए तो प्रकृति का पत्ता पत्ता प्यासा है। एक ओर अपूर्णता में अशांति तो दूसरी ओर पूर्णता में शांति और स्वर्गीय सुख की अनुभूति। यह बताते हैं कि प्रेम में ही स्वर्ग और ईश्वर विराजते हैं। किसी को ईश्वर प्राप्ति का उपाय खोजना हो तो उसे एक बार अंतःकरण में शुद्ध प्रेम जागृत करके देख लेना चाहिए। भारतीय धर्म और संस्कृति या वेदांत जिस अद्वैत धर्म का प्रतिपादन करता है, उसको समझने के लिए प्रेम से बढ़कर दूसरा साधन नहीं है। प्रेम अद्वैत का बोध कराता है। यह एक बलिदान भाव है। उसमें आत्मोत्सर्ग का ही सुख है। किसी से प्रेम है ऐसा मान लेने भर से तुष्टि तो नहीं हो जाती। उसे देखने से और बार बार पास आने से सुख तो अपार मिलता है, पर कोई ऐसा सदैव तो नहीं कर सकता। भगवान के प्रेम की अभिव्यक्ति के लिए भी चंदन, रोली, पुष्प, अर्घ्य, आचमन का दान देते हैं तो अपने प्रेमास्पद के लिए भी तो उपहार जुटाने पड़ते हैं। बहुत करके भौतिक वस्तुएँ ही देने जाते हैं तो उससे इस रस की अनुभूति होने लगती है। देने वाला यह नहीं देखता कि मेरा कुछ गया और पाने वाले को भी यह नहीं हुआ कि वह वस्तु उसे मिल ही जाती। आदान प्रदान तो अभिव्यक्ति मात्र थे। सच बात तो यह है कि दोनों ही को अपने भीतर के उस रस के पोषण की चिंता थी जो प्रेम के रूप में उदय हुआ। इसी का नाम तो अद्वैत है कि हम सब एक सा ही अनुभव करें। प्रेमी की संतुष्टि भी यही मिलन है जो वस्तुओं का नहीं, शरीर का भी नहीं, प्रेम की भावना का एकाकार मात्र होना है। मनुष्य जीवन की महानतम कसौटी है प्रेम। बुद्धि की सूक्ष्मता और हृदय की विशालता का परिचय प्राप्त करना हो तो यह देखना पड़ता है कि व्यक्ति के हृदय में प्रेम की अकुलाहट के लिए भी कोई स्थान है।
जिस हृदय में प्रेम का प्रकाश जगमगाता है, वह मनुष्य उत्कृष्ट होता है और उसे ही देवत्व की प्राप्ति का सौभाग्य मिलता है। प्रेम मनुष्य जीवन की सर्वोदय प्रेरणा है। शेष सब आश्रित और स्वार्थ प्रेरित भाव हैं। स्वाधीनता और सदगति दिलाने वाली आंतरिक प्रेरणा तो प्रेम ही है। इसी से व्यक्तियों के जीवन समृद्ध होते हैं। आत्म भावना और परमार्थ का विकास होता है। कला कौशल का वर्तमान विकसित रूप और संसार की रचना प्रेम के वरदान है। मानव जीवन के लक्ष्य ईश्वर प्राप्ति की पूर्ति भी प्रेम से ही होती है। भक्ति मार्ग का आधार प्रेम ही है।